Hello everyone, good morning and welcome back to my new blog. और आज दिन है सोमवार और अभी टाइम हो रहा है सुबह के सात बज रहे हैं और आज से ना बच्चों के स्कूल हो गए हैं ओपन, तो बहुत छुट्टी कर ली है। रियान नहा धो के तैयार हो गए और इनका ब्रेकफास्ट भी हो गया है और बस अब मैं इनका लंच भी पैक कर देती हूँ। तो लंच में मैंने बनाया है ये देखो, आलू की सब्ज़ी बना दी है और पराठे बना दिए हैं। बस इनका लंच पैक करना है और इनका भी टाइम हो रहा है स्कूल का, बस आने वाली है, तो इनका लंच पैक कर देते हैं और इसके बाद मैं जाऊंगी इनको नीचे छोड़ने। तो बिल्कुल नहा धो के रेडी है सुबह सुबह का सुबह से नहा के तैयार हो गए, पूरा ग्यारह ग्यारह बजे सो के उठते थे, आज तो जल्दी से उठ गए हैं, नहा धो के बिल्कुल रेडी हो गए हैं। चलिए, और मेरी भी देखिए यहाँ पे सब्जी बन गई है, बस आटा लगा के रख दिया है, इनको छोड़ के आते हैं फिर सारा काम करूँगी मैं। तो पहले मैं रियान का लंच बॉक्स लगा देती हूँ और रियान को मैं छोड़ने जा रही हूँ। तो मैं पराठों को सिल्वर फॉइल में रैप करके रखूँगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सिल्वर फॉइल ले लिया है और इसमें मैं दो पराठे इनके फोल्ड करके रख दूँगी और थोड़ी सी आलू की सब्ज़ी लगाई है और बस पराठे मैंने रख दिए हैं। और इसके बाद मैं एक कुकीज़ रखूँगी। तो मैं इनको आज दे रही हूँ डार्क फंटास्टी। तो बच्चों के पसंद की जब चीज़ें मिल जाती है ना तो बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। तो जब भी कुछ होता है, अगर ओरियो बिस्किट होता है तो मैं ओरियो बिस्किट रख देती हूँ। आज मैंने रखा है डार्क फंटास्टी। और इसके बाद मैं इनका बैग पैक कर दूँगी और अभी इनका जाने का टाइम हो गया है। अब बस इनको जल्दी से शूज़ पहनाएंगे और इसके बाद मैं इनको नीचे छोड़ने जाऊंगी। और अभी इस टाइम ना रियान के पापा सो रहे हैं और इनको छोड़ने मैं ही जाती हूँ। तो नीचे बस आती है सात बीस पे, तो मुझे जल्दी ही निकलना होता है क्योंकि आज फर्स्ट डे है, इसलिए मैं जल्दी जा रही हूँ। क्योंकि बस
तो जी रियान को छोड़ के मैं आ गई हूँ और रियान की बस आती है सात बीस पे और अभी टाइम हो रहा है पौने आठ हो रहे हैं। और बस देखो यहाँ पे किचन कैसे फैला हुआ है। तो जल्दी से काम अपना ख़त्म करते हैं। यहाँ देखो बर्तन रखे हुए हैं और अभी घर का सारा काम पड़ा हुआ है। और आज मैंने अपने बालों में डाला हुआ है ऑयल। तो देखिए खूब सारा मैंने ऑयल डाला हुआ है। तो मुझे आज शैम्पू करना है, इसलिए मैंने ऑयल डाल दिया है। तो बहुत दिनों बाद रियान स्कूल गए हैं, लगभग एक महीने होने वाला है जब से ये घर में बहुत छुट्टी हो गई है, खूब मस्ती कर ली। काम तो वही रहता है, रूटीन वही रहता है, स्कूल खुलने से बस थोड़ा सा चेंज हो जाता है। जल्दी से
उठते हैं तो सारा काम जल्दी हो जाता है। तो अभी मेरा देखो सब्ज़ी बन गया है, रोटियाँ बनानी है बस, और फिर इसके बाद मैं किचन को साफ़ कर दूँगी और फिर इसके बाद घर की क्लीनिंग करेंगे, झाड़ू पोछा वगैरह, और फिर इसके बाद मैं नहाने जाऊँगी और फिर मैं पूजा करूँगी। और अभी पौने आठ हो रहे हैं, फटाफट से एक घंटे में घर का सारा काम ख़त्म करते हैं।
तो अभी मेरा घर का सारा काम हो गया है और मैं नहा धो के आ गई हूँ किचन में। तो सबसे पहले मैं दूध रख देती हूँ बॉयल होने के लिए, क्योंकि दूध को मैंने बॉयल नहीं किया था, ऐसी बॉटल रखी हुई थी। तो सबसे पहले बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, जिससे ना जब दूध बॉयल हो जाता है तो तली में लगता नहीं है। और इधर दूध मैंने चढ़ा दिया है गैस पे और इसके बाद मैं करूँगी पूजा। तो पहले बर्तन साफ़ कर लेते हैं, जितने भी भगवान जी के बर्तन हैं उनको मैं पीताम्बरा से साफ़ करूँगी। और ये है मेरी भोले बाबा और माता पार्वती, पूरा परिवार है उनका। ये मूर्ति है, बहुत सुंदर मूर्ति है, इसको मैंने साफ़ कर दिया है पीताम्बरा से और ये बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो यहाँ पे सारे बर्तन देखिए साफ़ हो गए हैं और बस इसके बाद मैं पूजा करूँगी। और ये है मेरी पूजा की थाली और इसमें है चंदन। तो ये जो चंदन है, ये अष्टगंध चंदन है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स किया है। इसको मैंने गीला कर लिया है। इसी से मैं सभी का तिलक लगाऊँगी और इससे बहुत अच्छा लगता है तिलक लगाते हैं ना, बढ़िया खुशबू आती है। और आज सोमवार है तो आज मैंने बेलपत्र चढ़ाया हुआ है भगवान जी को। और बस इसके बाद फूल अर्पित करेंगे और इसके बाद मैं पूजा करूँगी। तो और ये है मेरी पूजा की थाली जो मैं नीचे जाऊँगी पूजा करने, मंदिर में शिवलिंग है तो वहाँ मैं जाऊँगी, शिवलिंग पे जल चढ़ाऊँगी और वहाँ पूजा करके आऊँगी। और इधर की, घर की मेरी पूजा हो गई है। तो आज है मेरा सोमवार का व्रत है तो इसीलिए अभी चाय वगैरह कुछ भी नहीं पीती ही। और बस अब मैं पूजा करने के बाद अब मैं बनाऊँगी चाय। तो देखिए यहाँ पे चाय मैंने रख दी है गैस पे, पानी चढ़ा दिया है, उसमें अदरक, चीनी, चाय पत्ती सब कुछ डाल दिया है। और यहाँ पे चाय बनती रहेगी और यहाँ मैंने कढ़ाई भी रख दी है गैस पे और इसमें मैंने घी डाला हुआ है थोड़ा सा। और जब घी गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें मूंगफली के दाने भून लूँगी। और तो यहाँ मैं अपने लिए थोड़े से मूंगफली के दाने और मखाने दोनों भूंजूँगी। तो मैं व्रत में यही खाती हूँ चाय के साथ। तो खाली चाय नहीं पीते हैं ना तो इसीलिए मैं थोड़ा सा कुछ खा लेती हूँ। वैसे भी अभी टाइम हो गया था कुछ ना कुछ खाने का, ग्यारह बज रहा है तो इसीलिए मैं चाय के साथ मखाने और मूंगफली दाना मैं खाऊंगी। और यहाँ पे चाय भी बन गई है, चाय को मैं छान लूँगी। तो चाय मैं कप में नहीं पीती हूँ, व्रत वाले दिन मैं गिलास से ही चाय पीती।
तो जी अभी टाइम हो रहा है, ग्यारह बज रहे हैं और पूजा मेरी हो गई है और मैंने चाय बना ली है और चाय के साथ मैं खाऊँगी मखाने और मूंगफली मैंने भूनी है, क्योंकि आज है मेरा सोमवार का व्रत है तो इसलिए मैंने मूंगफली और कुछ मखाने मैंने भून लिए हैं, चाय के साथ मैं खाऊँगी। और आज ना मैं बहुत जल्दी फ्री हो गई हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है। और जब सारे काम हो जाते हैं ना घर के, तब चाय पीने का मज़ा ही कुछ और होता है। सच में रिलैक्स होके आराम से चाय पीऊँगी बैठ के। आज मेरा बहुत जल्दी काम हो गया है और ऐसा बहुत दिनों बाद हुआ है। तो अभी ग्यारह बजे हैं और मेरा सारा काम हो गया है घर का। और बस आराम से रिलैक्स होके मैं चाय पीऊँगी, इंजॉय करूँगी अपनी चाय। तो चाय पीने का मज़ा बहुत अच्छा हो, आने वाला है क्योंकि ना चाय पी के आराम से बैठूँगी, कोई टेंशन नहीं है, काम वाम की घर का सारा काम मेरा हो चुका है। और अपनी चाय पी लेते हैं, चाय रखी है देखो यहाँ पे चाय मैंने बना ली है। और रियान के पापा भी हैं तो उनका ऑफिस का काम चल रहा है, उनको भी मैंने चाय दे दी है, अभी उन्होंने भी चाय नहीं पी थी। तो चलिए भाई इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का कर रही हूँ यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.